नमस्कार, आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूँ मीनाक्षी जोशी। वक्त है राजधर्म का। बात उस कानून की जिस पर देश में सियासी उबाल आया हुआ है। अपोजिशन और रूलिंग पार्टी आमने सामने है। विपक्ष इसे देश के लिए खतरनाक बता रही है तो वहीं सरकार इसे शरणार्थियों को अधिकार देने वाला हथियार बता रही है। विपक्ष इसकी टाइमिंग पर सवाल उठा रहा है तो वहीं सरकार इसे मोदी की गारंटी बता रहा है। आखिर इसे लेकर मिथ क्या है, हकीकत क्या है, आज सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। विरोधी जो आरोप लगा रहे हैं उसमें कितना दम है, ये सब कुछ आज देश के गृह मंत्री अमित शाह बताएँगे, जिन्होंने इस कानून को बनाने में अहम भूमिका निभाई है। CAA पर दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की सबसे पहले बात करें, देश में एक नया नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। वो देशवासियों को ये समझाना चाहते हैं कि इस कानून से देश की सुरक्षा को खतरा पैदा होगा, देश में बड़ी संख्या में पाकिस्तान और बांग्लादेश से घुसपैठ होगी, इससे देश में महंगाई होगी, देश में बेरोजगारी आ जाएगी, साथ ही साथ क्राइम का ग्राफ भी बढ़ जाएगा। लेकिन देश के गृह मंत्री अमित शाह कह रहे हैं कि ये कानून शरणार्थियों को अधिकार देने का कानून है। साथ ही उन लोगों को नसीहत भी दी जो रोहिंग्याओं के लिए समान अवसर की बात तो करते हैं, लेकिन पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए हिंदुओं की नागरिकता पर सवाल उठाते हैं।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अपने भ्रष्टाचार के उजागर होने से अपना आपा खो बैठे हैं।
हम्म।
उनको मालूम नहीं है कि ये सारे लोग आ चुके हैं, आज भारत में ही रह रहे हैं, सिर्फ इनको अधिकार नहीं मिला है, वो अधिकार देने की बात है।
हम्म।
2014 तक जो आ गए इनको नागरिकता देनी है, और इतनी ही चिंता है तो वो क्यों बांग्लादेशी घुसपैठियों की बात नहीं करते हैं, रोहिंग्यास का विरोध क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि वो वोट बैंक की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। दिल्ली के चुनाव उनके लिए लोहे के चने चबाने जैसे हैं, इसलिए वोट बैंक की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। नौकरी का कहाँ सवाल है, वो ऑलरेडी यहाँ है, और बांग्लादेशी नौकरी का अधिकार नहीं मार रहे हैं क्या?
क्या?
रोहिंग्याज नहीं मार रहे हैं? इनके लिए तो आप कभी नहीं बोले भाई। सिर्फ जो हिंदू शरणार्थी आए हैं, जो बौद्ध शरणार्थी आए, जो जैन, पारसी और क्रिश्चियन शरणार्थी, इसी का विरोध कर रहे हैं।
वो यही कह रहे हैं कि आप अपने, अपने नागरिकों को नौकरी नहीं दे पा रहे हैं और इनको आप ले आएँगे।
स्मिता जी वो पार्टीशन के बैकग्राउंड को भूल गई हैं।
हम्म।
शायद उनको जो निराश्रित आए थे, जो रेफ्यूजीज आए थे, इनके परिवार के साथ एक चाय पीनी चाहिए। और वो खरबों रुपए की संपत्ति छोड़कर रेफ्यूजी बनकर यहाँ आए थे, दिल्ली के बाजार में सब्जियों की दुकान लगाई थी।
मोदी जी ने विभाजन की विभीषिका का दिन मनाकर उसको हिस्ट्री का हिस्सा बनाया है। इन लोगों के मन में संवेदना नहीं है, वो समझते नहीं है। वहां धर्म के आधार पर इनके परिवार की महिलाओं का गौरव छीना जाए, अपमानित किया जाए, क्या करेंगे वो? इनकी वेदना हम भी नहीं सुनेंगे।
CAA पर कानून बनाने में बड़ी भूमिका निभाने वाले देश के गृह मंत्री अमित शाह ने स्पष्ट किया कि सिटीजनशिप केवल उन्हीं शरणार्थियों को दी जा सकती है जो दिसंबर 2014 तक भारत आकर बस चुके हैं, यानी कि 31 दिसंबर 2014 के बाद भारत आकर बसे शरणार्थियों को नागरिकता नहीं दी जाएगी। गृह मंत्री के इस बयान पर केजरीवाल एक बार फिर सामने आए और उन्होंने इस बार फिर वही सवाल उठाया, क्या 2014 के बाद घुसपैठिए भारत नहीं आ रहे हैं?
मैं आपसे पूछना चाहता हूं, 2014 के बाद आना बंद हो गया? 2014 के बाद भी आ रहे हैं, अभी तक आ रहे हैं, रोज आ रहे हैं। तो अभी तक 2000 जो इलीगल माइग्रेंट आते थे, जो घुसपैठिए हमारे देश के अंदर आते थे, वो डरते थे कि अगर आ गए तो हमें निकाल देंगे, हमें पकड़ लेंगे, हमें जेल में डाल देंगे। उन्हें डर रहता था क्योंकि वो इलीगल थे। अब आप ये कानून लाके उनको लीगल बना रहे हो, अब उनका डर खत्म हो जाएगा। पूरे तीनों देशों के अंदर अब मैसेज ये है कि भारत सरकार अब जो है इन तीनों देशों के घुसपैठियों को लीगल करने जा रही है। तो ये 2014, आज आप 2014 वालों की बात कर रहे हो, कल आप 2019 के पहले वालों की बात करोगे, फिर ये डेट एक्सटेंड करके 2024 कर दोगे, क्योंकि घुसपैठिए तो आ ही रहे हैं। दूसरे देशों से क्यों नहीं सीखते? कनाडा का हाल देख लीजिए क्या हो गया, विकसित देश होता था, उसने अपने दरवाजे खोले, पूरी दुनिया भर से लोग आ गए और अब वो माइग्रेशन बंद कर रहे हैं। अमरी इसका लंदन, इसका यूके का हाल देख लीजिए क्या हो गया। पूरे दुनिया के अंदर आज सारे देश बाहर से आने वाले इमिग्रेशन के इमिग्रेंट्स को रोकते हैं और आप दरवाजे खोल रहे हो सबके लिए कि सारे दुनिया के गरीब यहाँ, पाकिस्तान बांग्लादेश के गरीब सारे आके यहाँ बस जाएं। हमारे गरीबों की चिंता फिर कौन करेगा?
देखिए, मैं ममता जी को करबद्ध निवेदन आपके इस कार्यक्रम के माध्यम से करना चाहता हूं। पॉलिटिक्स करने के हजारों मंच है, प्लीज बांग्लादेश से आए हुए बंगालू, बंगाली हिंदुओं का हित मत करिए। आप खुद बंगाली हैं। बांग्लादेश से जो बंगाली हिंदू आए हैं इनको नागरिकता देने के लिए एक कानून है। ममता जी को मैं खुली चुनौती देता हूं, इस कानून की धारा में से किसी की नागरिकता छीनने की एक धारा वो बता दे सार्वजनिक रूप से। वो खौफ पैदा कर रही है, हिंदू और मुसलमानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है, अपनी वोट बैंक का कंसोलिडेशन करना चाहती है। ममता जी इसको मत रोकिए, करने जैसा काम है घुसपैठ रोकिए। राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे के साथ एपीसमेंट की पॉलिटिक्स कर कर घुसपैठ होने देंगे, जो शरणार्थी आए हैं उनको नागरिकता देने का विरोध करेंगे तो जनता आपके साथ नहीं रहेगी।
हम्म।
ममता जी को शरणार्थी और घुसपैठिए दो शब्द के बीच का अंतर ही मालूम नहीं है।
देश के गृह मंत्री ने शरणार्थी और घुसपैठिए का अंतर तो समझाया। CAA में पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में रहने वाले हिंदू, सिख, जैन, पारसी और ईसाई जैसे शब्द जोड़े गए हैं। अपोजिशन और कई मुस्लिम लीडर्स इसे लेकर एक ही सवाल उठाते हैं, अगर सब धर्म जोड़े गए थे तो फिर मुस्लिमों को क्यों एक्सक्लूड कर दिया गया, उन्हें इसमें क्यों नहीं जोड़ा गया? अगर मुस्लिम भी जोड़ देते तो क्या फर्क पड़ जाता? ऐसे सवालों का जवाब भी आज अमित शाह ने दिया। उन्होंने बताया कि आखिर मुस्लिमों को CAA में क्यों नहीं जोड़ा गया, मुसलमानों को इससे क्यों अलग रखा गया।
इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर होना ही नहीं चाहिए था, मगर उस वक्त किया गया। जब धर्म के आधार पर आप विभाजन करते हो और वहां जो अल्पसंख्यक है उस, उन लोगों पर ढेर सारे अत्याचार हो, धर्म परिवर्तन कराया जाए, इनकी महिलाओं को अपमानित कर-, किया जाए, वो माँ बहन बेटी के लिए वो शरण में आए भारत की, तो क्या उसको यहाँ नागरिकता का अधिकार नहीं है?
तो अगर आप पारसी और, अ, ईसाइयों को ला सकते हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं?
देखिए, मुस्लिम आबादी के लिए ही वो हिस्सा आज भारत का भाग नहीं है, वो भूमि इसीलिए दे दी गई थी।
हम्म।
फिर तो हर देश से अव्यवस्था से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोल लो। भारत कहाँ बचता है? अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और जिन पर धार्मिक प्रताड़ना हुई है उसको शरण देना मैं मानता हूं हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म। जो
और, और स्मिता जी, आप आंकड़े की गहराई में जाइए। जब विभाजन हुआ तब पाकिस्तान में 23% हिंदू थे, हिंदू और सिख थे।
हम्म।
आज 3.7% बच गए। कहाँ गए सारे?
इतने सारे तो यहां आए नहीं।
धर्म परिवर्तन।
धर्म परिवर्तन हुआ, अपमानित किया गया, दोयम दर्जे के नागरिक के नाते इनको रखा गया। कहां जाएंगे ये लोग? क्या देश इसका विचार नहीं करेगा? देश की पार्लियामेंट इसका विचार नहीं करेगी? देश की पॉलिटिकल पार्टियों ने इनका विचार नहीं करना चाहिए?
इसमें अहमदी है, बलोच भी है।
मैं बांग्लादेश मैं बांग्लादेश की बात करता हूं।
जी।
उन्नीस सौ इक्यावन में हिंदुओं का प्रतिशत बाईस प्रतिशत था। मैं इक्यावन की बात कर रहा हूं, बांग्लादेश की इक्यावन के आंकड़े ऊपर हमारे पास है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में वो दस प्रतिशत रह गए। कहां गए वो लोग? अफगानिस्तान उन्नीस सौ बयानवे के पूर्व, मैं बयानवे के आंकड़े मेरे पास उपलब्ध, लगभग लगभग दो लाख सिख और हिंदू थे और आज करीब करीब पाँच सौ बच गए। क्या इन लोगों को अपनी बिलीफ से जीने का अधिकार नहीं है? वो जब भारत एक था तब हमारे ही थे, हमारे ही भाई है, हमारी ही बहन है।
और वैसे भी इसका एक पहलू ये भी देखें कि अगर किसी मुस्लिम कंट्री में मुस्लिम भी प्रताड़ित हैं, तब तो वहां के हुक्मरानों को सोचना चाहिए कि उन्होंने ऐसा क्या गलत किया कि उनके देश के मुसलमान भी प्रताड़ित हैं। खैर, अमित शाह ने ये क्लियर कर दिया कि मुस्लिमों को इसलिए इस कानून में जगह नहीं दी गई क्योंकि ये तीनों देश पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान एक इस्लामिक राष्ट्र हैं। ऐसे में वहां मुस्लिमों को धार्मिक आधार पर प्रताड़ित नहीं किया जा सकता। लेकिन अब इस पर विरोधी ये कहकर इसे असंवैधानिक बता रहे हैं कि ये संविधान के अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन करता है। इसमें समता का अधिकार वर्णित है। मतलब ये कि धर्म, जाति या वर्ण के आधार पर देश में विभेद नहीं किया जा सकता है। अमित शाह ने इसका जवाब दिया, आप सुन लीजिए।
अनुच्छेद चौदह का हवाला देते हैं, वो भूल जाते हैं कि अनुच्छेद चौदह में दो अपवाद रखे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है और दूसरा कानून के उद्देश्यों के साथ लॉजिकल संबंध होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो वो आर्टिकल चौदह का वायोलेशन नहीं करता है। इसमें रीजनेबल क्लासिफिकेशन बहुत स्पष्ट है कि जिन लोगों पर भारत के पुराने हिस्सों में आज वो विभाजन के कारण देश से कटे हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में, जिन लोगों पर धार्मिक प्रताड़ना होने के कारण जो भारत की शरण में आए हैं, उसके लिए एक कानून है।
हम्म।
दरअसल गृह मंत्री अमित शाह ने आज ये क्लियर कर दिया कि नागरिकता पर कानून बनाने और लागू करने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। मतलब ये कि तमिलनाडु, केरल और बंगाल सरकार जो ये बार-बार कहती है कि वो इस कानून को अपने राज्यों में लागू नहीं होने देगी, वो सिर्फ लोगों में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रही है।
हमारे संविधान के अनुच्छेद 11 में संसद ने नागरिकता के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल भारत की संसद को दिया गया है।
हम्म।
एक केंद्र का विषय है, केंद्र और राज्यों का साझा विषय नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो नागरिकता के बारे में कानून और कानून का इम्प्लीमेंटेशन, वो दोनों हमारे संविधान की 246 बटा एक अनुच्छेद के माध्यम से इसको शेड्यूल सेवन में डाला गया है, जो केंद्र की इसकी तमाम शक्तियां केंद्र को दी गई है।
पर जैसे वेरिफिकेशन वगैरह है, पूरा जो ग्राउंड पे तो चेकिंग होगी ना, वो सब तो स्टेट गवर्नमेंट ही करेंगे, सिर्फ पोर्टल के थ्रू,
नहीं, क्या वेरीफाई करना है? वो वो तो इंटरव्यू में लेकर आएंगे कि मैं बांग्लादेश से आया हूं, देखिए मेरा पुराना डॉक्यूमेंट है।
और वो राज्य में नहीं होगा इंटरव्यू।
इंटरव्यू राज्य में भी हो सकता है, भारत सरकार करेगी।
CAA को लेकर जब संसद में कानून बन रहा था उस वक्त उद्धव ठाकरे ने सरकार का साथ दिया था, लेकिन अब वही उद्धव ठाकरे पलट चुके हैं। वो सवाल उठा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री ने उद्धव ठाकरे से ही पूछ लिया कि आप अपना स्टैंड क्लियर तो करें कि आप इसके साथ हैं या नहीं हैं।
उद्धव जी से रिक्वेस्ट है कि कानून चाहिए या न चाहिए वो स्पष्ट करो पहले।
हम्म।
क्या उद्धव जी बोल सकते हैं कि कानून नहीं आना चाहिए?
हम्म।
मैं आज उनका आह्वान करता हूं, देश की जन, जनता के सामने, महाराष्ट्र की जनता के सामने स्पष्ट करें कि CAA नहीं होना चाहिए। हिंदू शरणार्थियों को, बौद्ध शरणार्थियों को, जैन, बौद्ध और क्रिश्चियन शरणार्थियों को नागरिकता नहीं मिलनी चाहिए। एक बार उद्धव जी स्पष्ट करें जरा।
केजरीवाल और ममता बनर्जी जैसे तमाम विपक्षी दल सरकार से CAA को वापस लेने की मांग कर रहे हैं, लेकिन आज गृह मंत्री ने साफ कर दिया कि इस कानून को कभी वापस नहीं लिया जाएगा।
CAA का कानून अभी चर्चा पर है, एक, इसमें एनआरसी का कोई प्रोविजन नहीं है, दो, इसमें किसी की नागरिकता छीनने का कोई प्रोविजन नहीं है, तीन, CAA का कानून कभी वापस नहीं जाएगा।
हम्म। हम्म।
और भारत की नागरिकता सुनिश्चित करना ये भारत का विषय है, भारत की संप्रभुता का निर्णय है।
हम्म।
इसके साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते।